नमस्कार मैं के मिश्रावनलों में आपका स्वागत करता हूँ सब्री मला मंदिर के बारे में इतने दिनों से न्यूज में आ रहा है बहुत सारी चीज़ें आपको सुनाई पड़ रही है परन्तों सब्री मला मंदिर के बारे में सायद ही नौर्थ इंडिया में इतनी जादे स्प्रिम कोट ने साप कह धिया है कि पांच दिन महीने के पांच दिन महिलाओं के लिए खोला जाएगा यह और वह महिला जिनकी आयू दस वर्स से लेके पचास वर्स की होंगी वह इस मंदिर में महीने के पाच दिन जा पाएंगी तो खबर यह है तो सबसे बड़ी यह बात आपको आ रहे इसमें जो हम मैं आपको बताना चाहूंगा सबसे पहले आपको मैं पूरी कहानी समझाओंगा आखर क्यों यह राजनीती चल लएकि यह राजनीती बना करके सब्री मला पर राजनीती की जा रही है क्योंकि जिस तरह से भगवान राम का मंदिर पर आज तक मंदिर को नहीं बनने दिया गया उस पर राजनीती खडी करके सेम उसी तरह का यहां पर क्या प्रोपर गर्णा चल लाए पूरी खबर दे सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब को पता है क्योंकि यह केरल में इस्तित है तो हिंदी भासी लोग वहाँ पर जाना वहाँ पर कम ही हो पाता है तो लोग बहुत जादे इस मैटर को नहीं समझते हैं और सिर्फ यही जानते हैं कि 10 वर्ष से 50 वर्ष की आयो की आउड़ते जो हैं उनका वहाँ बैन है और वहाँ नहीं जाती है तो आकिर वहाँ पे क्यों नहीं जाती है और क्यों कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं कि आकिर में महिलाओं को क्यों नहीं जाना चाहिए क्या यह महिला ससक्ति कर्ड से जुरावा कि महिलाओं का बिरोध यहां इस मंदिर में इसलिए गया जा रहा है कि महिलाएं हैं महिलाएं दुर्बल होती हैं इस वज़े से महिलाओं को नहीं जाने दिया जा रहा है या कोई और मुद्बा है वो चीज़ समझाने कोश्व करते ह केरल की सबरी माला में मसूर स्यामी आयपपा का मंदिर महिलाओं के प्रेवस के नाम से चल लही बाच के लगातार या सवाल उट रहा है कि आखिर इस मंदिर में ऐसा क्या हुआ कि इसाई और इसलाम धर्म को मानने वाले तता कतित एक्टिविस्ट भी कम से कम एक बार यहां घ धर्मानतर की कोशिसों को भी समझना होगा साप केरल में सबसे जादे इसलाम हैं सबसे जादे मापकी जिगा इसाई लोग हैं और यह वही केरल है जहां आटल जी की अस्थियों को प्रवाहिद विसर्जित करने से भी मना कर दिया था यहां के सरकारों ने कि यहां पर नदि कि यहां पर आखिर किस तरह की मेंटाल्टी को रोग रहते हैं इसकी मांसिकता क्या करमें है वहां पर मंदिर में प्रेयोस पाने के पीछे नियत धार्मिक नहीं बलकि यहां लोगों की सदियों पुरानमी धार्मिक आस्था को तोड़ना है ताकि इस पूरे इलाकों में बसे लाकों हिंदों को इसाई और इसलाम जैसी अबराहमिक धर्मों में लाया जा सके केरल में चल ले धर्मांतार वियानों में सब्री मला मंदिर बहुत बड़ी रिकार्ड बनकर खड़ा हुआ है पिछले कुछ समय से इस पवित्रता को लेकर अस्थानी लोगों की आस्था पर चोट पहचाने का काम चल रहा है लेकिन हर कोसिस को नाकाम हो रही थी लेकिन आकिरकार महिलाओं के इस मुद्धे पर इसाई मिसानेरियों ने सिर्फ सबरी माला के आया अप्पा मंदिर बलकि पूरे केरल में हिंदु धर्म के खात्मे के लिए सबसे बड़ी चाल चल दी है अब इसाब चीज़ें अभी जो मैं बता रहा हूँ, रिसर्च के साथ आया है, यह कहीं किसी ऐसा नहीं आपको हर जगर मिल जागा, यह चीज़ें आपको बहुत कम जानने को मिलेंगे, आखिर या आखिर में क्या सड़ेन ते चला के डेल में, आपको पता है के डेल में हिं के सवाल खड़े करते हैं कि वहाँ पर जो लोग महिलाओं को जाने से मना कर रहे हैं अगर वह गलत रोक रहे हैं तो इतिया समझे तब समझेंगे आप गलती क्या है सही क्या है 1980 के पहले यह सबरी माला तक सबरी माला के सौमी आयप्ता मंदिर के बारे में ज़्यादा लोग को नहीं पता था किरल और कुछ आसपास के इलाकों में बसने वाले लोग यहां के भग थे 70 और 80 के दसक का यही वो समय था जब किरल में इसाई में सबसे मजबूती के साथ पैर जमाने सुरू कर दिये थे उन्होंने सबसे पहला निसाना गरीबी और गरीबों और अनुसुच जातिकुल के लोगों को बनाया बड़े पैमाने पर यहां लोगों को इसाई बनाया गया इसके बावजूद लोगों की मंदिर में आस्ता बनी रही इसका बड़ा काराड़ गया था कि मंदिर में पूजा का एक विशेश विधी तय थी जिसके तहत दिच्छा अधारित ब्रत रखना जरूरी था सबरी माला उन मंदिरों में से एक था जहां पूजा पर किसी जात का विशेश रदिकार नहीं था किसी भी जात का हिंदू पूरे विधी विधान के साथ ब्रत पालन करके मंदिर में प्रवेश पा सकता था सबरी माला में सौमियाय अप्या को जागृत देवता माना जाता है यहाँ पूजा की जात भीहिन व्योस्था का नतीजा है कि इलाके के दरितों और अधितवासियों के बीच मंदिर को लेकर अटूट आसता है मानेता है कि मंदिर के पूरे में पूरे विधी विधान के साथ पूजा करने वालों को मकर संक्रांती के दिन एक विशेश चंद्रमा के दर्सन होते हैं जो लोग ब्रत को ठीक धंग से नहीं पूरा करते हैं उन्हें यह दर्सन नहीं होते हैं जिसके एक बार इस चंद्रमा के दर्शन हो गए, माना जाता है कि उसके पिछले सभी पाप धुल गए हैं। तो यह ही तियास है यहाँ पर किसी भी जाच कि अगर हो हिंदु धर्म कहा कहीं कहा है, तो किसी भी जात हो, ब्रामनो, चत्रियो, वैसो, सूद्रो, यहाँ पर एक बिशेश प्रथा है, जिस प्रथा को फॉलो करके आपको इस मंदिर के दर्शन कर सकते हैं, मंदिर में जा सकते हैं, इहां पर हिंदु धर्म के लिए, सबके लिए यहां पर यह मंदिर खुला हुआ है। समरी माला मंदिर के पूजा बिधी देश के बागी मंदिरों से कापी अलग और कठी नहीं, नहां दो मुठी चावल के साथ दिच्छा दी जाती है, इसके दोरान रुद्राग जैसे एक माला पहननी होती है, साधक को रोज मंत्रों का जाब करना होता है, इस दोरान वो काले कपड़े पहनता है, जमीन पर सोता है, जिस किसी को यह दिच्छा दी जाती है, उसे स्वामी क का रोप ले लिया है मेहनत का मजदूर करने वालों और कमजोर तबकों के लाखो करोडों लोगों के ने मंदिर में दिछछली और स्वामी कहला है लोग ऐसे लोगों का समाज में बहुत उचा स्थान माना जाता है यानि यह मंदिर एक तरह का जातिपात तोड़कर भगवान को एक तरह हर सादक को उचा स्थान देने का काम कर रहा था जो कोई दूसरी संबैदानी ब्योस्ता कभी नहीं कर सकती है इसाई मिसानलियों के लिए हम उसकिले बनती गई हैं क्यों उसकिले बनती गई हैं अब आके आपको बताते हैं सबरी माला मंदिर में समाज के कमजोर तबकों के एंट्री और वहां हो रहे समाजिक बदलाओं ने इसाईयों मिसानलियों के कान खड़े कर दिये उन्होंने पाया कि जिन लोगों को उन्होंने धर्मांतिर करके इसाई बना लिया है वो भी स्वामी आयप्पाक में आस्था रखते हैं और कई ने इसाई धर्म को त्याक कर वापस सबरी माला में स्वामी के तौर पर दिख्चा ले लिए यही कारण है कि मंदिर इसाई मिसंडरियों की आँखों में लंबे समय से खटक रहा था अमिताब बच्चन येशुदार जैसे बड़े लोगों ने भी स्वामी आयप्पाक की दिख्चा ली है इन सभी ने भी मंदिर में जाकर दो मुठी चावल के साथ दिख्चा ली है इस दोरान उन्होंने चपल पहनना मना होता है था और उन्हें भी उन्हीं रास्तों से गुजनना होता है जहां तक जहां उनके साथ कोई रिक्से वाला कोई जूते चपल पानाने वाला स्वामी चल रहा होता है नतीजा यह हुआ कि इसाई संग्राने सब्डी माला मंदिर के आज-पास चर्च में भी मकर संग्रानती की दिन फरजी तौर पर चंदर दर्सन कारे करम आयूजित कराए जाने लगे इसाई धर्म के इस फर्जी वालों के बावजूद सब्री मला मंदिर में लोग प्रिया दिन दूनी राच चोगनी बढ़ती रही नतीजा यह हुआ कि उन्होंने मंदिर में 10-50 साल तक के महिलाओं के प्रवेस पर रोक को मुद्दा बनाकर सुप्रिम कोर्ट में याचिका डाल दी यह याचिका हिंदू नाम वाले कुछ इसाई और एक मुसल्मान की तरब से डलवाई कही 1980 में सबरी मला मंदिर के बागीचे में इसाई मिसल्मनों ने रात और रात एक क्रॉस गार दिया नीचे दिखे उन्होंने इलाके में पर्चम इलाके में पर्चा तक बटवा दिया फरजी तरीके से जो काम किया गया यह 2000 साल पुराना सेंट थामस का क्रॉस है इसलिए यहां एक चर्च बनाया जाना चाहिए उस वक्त RSS के नेता जे सुसुपालन ने इस क्रॉस को हटाने के लिए आंदोलन चीड़ा था और इसमें सफल भी हुए इस आंदोलन को बदले में राज सिकार ने उन्हें नौकरी से निकाल दिया था देखे साहब कितना बड़ा सड़यंत रथा आपको सब समझ में आ गया होगी आखिर में क्यों यह चीजें क्यों आखिर में उठाय जा रहे हैं पता है कि यही है जहां केरल में पूरी तरह से इसाई मस्लियों का और मुस्लिमों का वहाँ पर पूरी तरह से बर्चस्व है वहाँ पे इस दर्म का तो यह लोग चाहते हैं कि अब हिंदु धर्म का एक ही मंदिर है जो आयप्या, स्वाया, मैंपका, सब्री, मला, मंदिर इस मंदिर में किसी तरह से इसको तोड़ करके वहाँ कोई धानम कास्तल बना दिया जाए तो इससे क्या होगा कि वहाँ पर जो हिंदूों का बर्चस से बढ़ा हुआ है मतलब हिंदू जो कुछ बचे हुए हैं उसे उन हिंदूों को खत्म किया जा सके आगे बढ़ते हैं केरल में हिंदूों पर सबसे बड़ा हमला क्यों है यह केरल के हिंदूों के लिए यह इतना बड़ा मसला चाहिज़ लिए है क्योंकि वो समझ रहे हैं कि इस पूरे बिवाद की जड़ में नियत क्या है राज में हिंदू धर्म को बचाने का उनके लिए है आकरी मौका है कीरल में गैर हिंदू आबादी के साथ बढ़ते हुए 35 सी से बियाधिक हो चुकी है अगर सबरी माला की पुरानी परंपराओं को तोड़ दिया गया तो इसाई मिसानियों प्रचार करेगी कि भगवान आया प्यार में कोई सक्ति नहीं है और वह सुद्ध हो चुके हैं ऐसे में चंदर दसन कराने के लिए उनकी नकली दुकानों पर भीड़ बढ़ेगी नतीजा धर्मांतरण के रूप में सामने आये गए समझना बहुत मुश्किल नहीं है क्योंकि जिन तत्था कतित महिला अक्तिविस्टों ने जब आप मंदिर में प्रवेस की कोशिस की है वो सभी इसाई मिसानियों के करीबी माने जाते हैं जबकि जिन हिंदू महिलाओं को बराबरी के नाम पर यह अभियान चलाए जा रहा है वो खुद उन्हें रोकने के लिए मंदिर के बाहर दिवार बनकर खड़ी है तो साहब यह पूरी कहानी है जिस पर आप सुप्रीम कोट ने क्या कर दिया है कि साहब अभी पांच दिन के लिए महिलाओं के लिए मंदिर खोल दिया जाए मतलब जो एक परंपरा है जिस परंपरा पर वह मंदिर चलता आया उस परंपरा को तोड़ करके अब क्या होगा कि उसमें एक अपनी परंपरा को विक्सित किया जाएगा और वहाँ पे इसाई मिसंडरियों का अपना बोल बाला बढ़ेगा उससे बर्चस्र बढ़ेगा आपको यार्द होगा कुछी दिन पहले जीनुज ने एक पोल खोली थे एक बहुत बढ़ा स्टिंग ऑप्रेशन किया था जिसमें कुछ दीरों पहले इलाहबास से आगे जाएंगे मिर्जापुर के कुछ ड्रामेर चेत्रों में कुछ लोगों का धर्म परिवर्तन इसी तरह से किया जा रहा था जिसमें मिस्याई मिस्यों का बहुत बड़ा हाथ था और कई परिवार जो थे जिन्होंने धर्म परिवर्तन किये थे उस पर जब पादर से जो किसमस के फादर होते हैं उनसे सवाल पूछे गए तो उन्होंने कहा अगर इस तरह की कोई बाते चल नहीं है तो अगर ऐसा किया नहीं हो रहा हो पूरी बात साफ नकार गये थे लेकिन टीबी स्क्रिन पर उस समय कई लोग सामने आये खुलकर उन्हें ने बोला कि साहब हम आये हमारे धर्म को हमने धर्म परिवर्तन किया है हमने इसाई बना है और उसमें सामिल कुछ लोग जो भी थे जो बिचौलिये थ तो उनको एक लाख रुपया और पांच लाख का प्रलोबन दिया जाता था यह यूपी के हाले अब केरल में क्या होता होगा जहां उनका बर्चस्प जा दे है तो केरल में उनका बर्चस्प जाता है तो सबरी मरा मंदिर का जो यह कहानी है किस्सा है वह आपके सामने के बाद इसको जैसा इसमें बताया गया है इस कहानी में इस रिसर्च में कि एक मुस्लिम और एक साही समुदाय का विर्ति है जिसने पूरी कहानी को अंजाम दिया है और इसमें कोर्ट में घसीट करके लेकर आया है और महिला के ससती करण के नाम पर महिला को समानता काधिकार देने के नाम पर सारा गंदा खेल रजा जा रहा है तो आप सभी उसे अन्रोध है क्योंकि यह जो वीडियो मैंने बताई है पूरी रिसर्च के साथ बताई है सायद ही ऐसी वीडियो आपको कहीं मिलेगी सब्री मला मंदिर के उपर कि आखिर लोग नहीं समझ पाते है क्योंकि कि टिपल तलाग के टिपल तलाग में मिलाओं के साथ तत्याचार होता है इसलिए आप त्याचार हो ला है लोग कंफूज हो जाते हैं और लोगों का सा जो सोच है वह सही तरीके से उस चीज़ों को सोच नहीं पाते कि आकर वी असल बात क्या है लेकिन असल बात मैंने आज आपको बताई हैं आप से अन्रोद करूँगा क्योंकि यह मुद्धा बहुत गरम है धार्मी मुद्धा मैं नहीं चाहता हूँ है धार्मी मुद्धे को कोड के लिए लोग कोड नी जो फैसरा दिया उसको चलो ठीक है फॉलू किया जा लेकिन कहीं न कहीं लोगों को की जीत हमेसा से होती है तो आप सच्चाई पर रहिए आप कोई भी हिंसक्त प्रदर्शन ना करें ना लाइक जरूर करें क्योंकि जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो हमें बैल मिलता है हम इस तरह के वीडियो लेकर आते हैं रिसर्च करते हैं और इसी के साथ हम वीडियो खत्म करेंगे धन्यवाद